हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, स्वागत है आपका ZIA STAYEL में। और राहुल ने हमसे पूछा कि हम ऊपर से पेच नहीं काट पा रहे हैं, हालांकि हमने पेच ऊपर की भी भेजी हुई है वीडियो, आप लोग मेरी वीडियो देखिए तो आपको दिख जाएगी। तब ऊपर से पेच जैसे गद्दे वाली पेच हमने आपको बताया, तो गद्दा मार के ही आदमी काटता है ऊपर से, तो वो कैसे? तब जैसे कि ये देखिए दो पतंगबाज आ गए, ठीक, दो पतंगबाज मान लिया कि अगर आ गए हैं मैदान में, और उसके बाद होता क्या है कि अगर मैदान से पतंग लड़ा रहे हैं तो जैसे कि ये दो पतंग आ गई, ठीक है, एक साइड पे राहुल है और एक साइड पे कृष्णा है। तो कृष्णा नहीं, संजू कह सकते हैं, एक साइड पे संजू है, एक तरफ राहुल है, ठीक है। ये वाला जो है राहुल है और ये वाला संजू, यानी राइट साइड संजू और लेफ्ट साइड में अपना राहुल है। अब ऊपर की पेच मान लिया कि जैसे आपको लड़ानी है तो सबसे पहले तो जगह देख ली जाती है जहाँ जहाँ पे खड़े होना रहता है मैदान से जो लड़ती है पतंग, तो अपनी अपनी जगह ले ली जाती है। और उसके बाद में फिर पतंग को अपने हिसाब से जैसे भी आपको मोड़ना है मोड़ के एक दूसरे के करीब लानी है, ठीक है, एक दूसरे के करीब लानी है, चक्कर देना है या खींच के या ऐसे इसी तरीके से जब हम करीब हो के फिर एक दूसरे के जब इतने होते हैं तब हम लोग कहते हैं कि हो गई है सही, ठीक है। अपना चक्कर भी दे रहे हैं, जो भी जैसे भी आपको पसंद हो वो कर सकते हैं, बल दे सकते हैं, नीचे कर सकते हैं, ऊपर कर सकते हैं। तो जब ये ऊपर नीचे हो जाती है तब क्या होता है कि वो सही हो जाती है। तो जब सही हो जाती है तो नीचे वाला एकदम आपकी तरफ चलेगा थोड़ा, फिर हटा लेगा, फिर चलेगा, हटाएगा, यानी चूँकि दोनों ही पक्के पतंगबाज हैं और दोनों को पेच आती है, ठीक है, नीचे वाले को भी और ऊपर वाले को भी। तो इसमें होता क्या है कि ऊपर नीचे हो गई है। अब ये सबक जैसे स्कूल में यानी आदमी को जब इम्तिहान देना होता है तो जितना याद होता है वही ज़्यादातर पास होता है।
तो जैसे कि मान लिया कि ये ऊपर की पेच है और ये नीचे से हम आए अंदर, ठीक, ये नीचे से धंसते आए और ये मान लिया कि राहुल भी जो है उसको जब वो नीचे से अंदर जा रहा है तो उसको दबाता है राहुल, यानी ऐसे करके उसको दबाता है। और वो भी जो है जब नीचे से ऐसे अंदर आएगा तो वो भी जब राहुल दबाएगा उसको तो वो भी बचाएगा, अगर होशियार होगा तो बचाएगा, ठीक है। फिर जब समझ जाए कि हाँ यहाँ पे से पेच नहीं हो सकती, फिर उसको बचा के ऊपर करे, वो फिर अंदर आएगा, फिर उसको दबाना है, ठीक है। यानी ये एक बार में ही नहीं कि बस वो अंदर चला ऊपर ही से हम मार दिया, नहीं, इसको थोड़ा सा टाइम लिया जाता है। और जहाँ पे देखे कि ये वाले की जो नीचे से है संजू और ऊपर से जो है अपना राहुल है, चक्कर वगैरह दे रहे हैं, फिर जैसे ही यानी करीब करे फिर एकदम दिमाग में बसा के रखना है कि हमें काटना ही है उसको। और चूँकि राइट साइड वाला भी होशियार है वो भी बचाएगा। तो यहाँ पे जब देखा जाता है कि जहाँ पे उसकी डोर एकदम थोड़ी ढीली पड़ी है और बस बहुत तेज़, इसमें देखिए आपकी हाथ की खींच बहुत तेज़ होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो भी बल दे रहा है, आप भी बल दे रहे हैं, और जिसको मौका मिलेगा, इसको मौका मिलेगा ये खींच लेगा, आपको मौका मिलेगा आप मार के निकल जाएंगे, ठीक है। यानी उसको अंदर का ऐसे जा ना पाए, यानी रुक ना दे पाए, आपको उसके पहले ही मार के निकल जाना है। जब आप उसको मार के निकल जाएंगे गद्दा, तो वो फिर जो है उसकी पतंग कट जाएगी। लेकिन इसमें क्या होगा कि एकदम आपको परफेक्ट याद रखना है, जो चीज़ हम बता रहे हैं उसको याद रखोगे तभी काट पाओगे। चूँकि राइट साइड वाला भी होशियार होगा, वो खिलाड़ी है और आप भी खिलाड़ी, दोनों में समझ लो कि सीनियर हो और दोनों में जो भी एकदम होशियार होगा वही काटेगा पतंग। तो ऊपर की पेच ऐसे ही जाके देखिए दो बल दे रहे हैं, सही होगी, फिर हम इसको ऐसे लेके जाएंगे। मान लिया कि चलो हम गद्दा नहीं भी मार पाए, ठीक है, ये गद्दा मार रहे हैं वो बचा ले रहा है चूँकि वो भी होशियार है, तो आपको वो जब आप ऊपर उठाएंगे तो वो खींचेगा यूँ करके, यानी यूँ खींचेगा तेज़ी से जब आप उठाएंगे, तो जब वो खींचेगा तो फिर आपको अंदर का ये ऐसे ऊपर से रुक देना है, यूँ ऐसे करके उठता हुआ, यानी उठता हुआ ऐसे अगर जाओगे, ऐसे रुक दोगे तो उसकी डोरी से वो कट जाएगी आपकी, ठीक। तो हमें ऐसे उठता हुआ जाना है, उठता हुआ रुक, यानी उठता हुआ ऐसे। अब वो उठाता जाएगा, आपको भी बहुत तेज़ी से बचा के निकल जाना है, क्योंकि यहाँ पे आप कुछ करनी, या तो फिर आपकी हीच इतनी तेज़ है कि वो अगर, और पतंग आपकी उससे लंबी रहना चाहिए, यानी आपकी पतंग उसकी पतंग से लंबी रहना चाहिए, क्योंकि जब आप खींचोगे तो कम हो जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको बताया कि आप गद्दा मार के भी ऐसे, यानी इसकी पतंग बल खा रही है तो आपको उसी पे ही गद्दा मार के निकल जाना है, यूँ किरास, ठीक है, किरास मार के और बहुत तेज़ी से कि वो संभाल ना सके पतंग और आप उसको मार के निकल जाओ। ये चीज़ आपके हाथ में, आप जो है उसको आपकी होशियारी है कि आप किस तरह से उसको, और डोरी जब करीब आने वाली रहे, जब यानी कि यहीं ऊपर ही से मारते चले गए, नहीं, पहले पेच सही करके फिर डोर का अंदाज़ लिया जाता है कि यहाँ पे डोर होगी कि नहीं। फिर दोनों जब बल दे रहे हैं तो उसके बल में नीचे की तरफ अगर होगी या थोड़ा सा भी लूज़ देखो, बस ले के ऐसे निकल के, यानी सरपोर्ट के ऐसे निकल जाओ एकदम। जब ऐसे करके निकल जाओगे, उसकी पतंग से आगे होना चाहिए आपकी पतंग, तो आप काट लोगे, ठीक है। और या तो वो जब आपको नीचे से यूँ खींचेगा किरास, तो आपको ऐसे रुक देना है, यूँ ऐसे वाला रुक नहीं देना, ऐसे दोगे तो उसकी डोरी से कट जाएगी पतंग उठता हुआ, कि अगर आपकी डोरी उसके डोरी में छुल जाएगी तो वो कट जाएगा। चूँकि वो भी होशियार है और आप भी होशियार हो, तो आपको बहुत ही सतर्क होके ये चीज़ करनी है। चूँकि नीचे की पीएच भी हमने बताई है, तो वो नीचे वाला भी जानता है और आप भी ऊपर में, तो जो आदमी गलती करेगा, थोड़ा सा लेट हो जाएगा, वो कट जाएगा। तो हो सकता है हमारे ख्याल से राहुल के समझ में आ गई होगी, उम्मीद है। तो आप लोगों ने मेरी वीडियो देखा, बहुत बहुत शुक्रिया, और उम्मीद है कि आपको ऊपर से पतंग लड़ाने के लिए समझ में आ गया होगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद। तो आप लोग प्लीज़ शेयर करना मत भूलिए, लाइक करना मत भूलिए और कमेंट्स ज़रूर करिए। और जो लोग भी मेरी वीडियो को देखें प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स कीजिए कि हम जो है आप लोगों को सिखा सकें। और सबसे पहली चीज़ हम आपको पतंग उड़ा के दिखाना चाहते हैं, लेकिन हम जहाँ पे रहते हैं सऊदी में, अरब में, तो वहाँ पे पतंग नहीं उड़ती। ये तो हम जब इंडिया से आ रहे थे तो हमने बहुत सारी पतंगों की फ़ोटो ले ली थी, तो ये सब वही सब पतंगें हैं। तो प्लीज़ आप लोग जो है पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर और कमेंट्स करना मत भूलिए। और सब्सक्राइब करते वक्त आप लोग प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिसमें हम जब भी वीडियो भेजें आपको उसी समय मिल जाए। तो देखते रहिए, सीखते रहिए ZIA STAYEL। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।